हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 4.1 के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जैसे कि हम पहले लेक्चर में कर चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आज हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फिफ्थ पार्ट। फर्स्ट के फिफ्थ पार्ट में देखिए हमारे पास क्या गिवन है, two x minus one bracket में x minus three is equal to x plus five और साथ में एक्स माइनस वन। चलिए इसको ओपन करते हैं। तो ओपन जब हम इसको करेंगे तो क्या आएगा, देखिए टू एक्स को मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो कितना आएगा, two x square. Two x की मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो सिक्स एक्स, वन की एक्स के साथ करेंगे तो x minus minus plus three is equal to, इसको ओपन करो एक्स की एक्स से करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स की वन से करेंगे तो एक्स, फाइव को एक्स से करेंगे तो फाइव एक्स, फाइव को वन से करेंगे तो माइनस के फाइव। ओपन करो इसको, टू एक्स स्क्वायर छः और एक सात एक्स प्लस तीन इज इक्वल टू, इसको ओपन करो एक्स स्क्वायर पाँच में से एक गया चार एक्स माइनस पाँच। अब इस सारे को इधर लेके आ जाते हैं तो हमारे पास बनेगा two x square minus seven x plus three, ये एक्स स्क्वायर माइनस को हो जाएगा और फोर एक्स भी माइनस को हो जाएगा और एक्स पाँच पाँच हमारे पास माइनस का है तो इधर आके प्लस को हो जाएगा इज इक्वल टू जीरो। तो दो एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर माइनस करेंगे तो कितना आएगा एक्स स्क्वायर, सात और चार कितने हो जाएंगे ग्यारह एक्स और पाँच और तीन कितने हो जाएंगे आठ इज इक्वल टू जीरो। तो अब आप इस इक्वेशन को ध्यान से देखिए, इस इक्वेशन में हमारे पास देखिए वेरिएबल की जो डिग्री है वो कितनी है हमारे पास टू है। तो इस इक्वेशन को हम quadratic equation बोलेंगे। तो आंसर क्या जाएगा, यस। ऐसे ही हम फर्स्ट का सिक्स्थ पार्ट करते हैं। सिक्स्थ पार्ट में हमारे पास गिवन है x square plus three x plus one is equal to x minus two का होल स्क्वायर। चलिए करते हैं इसको ओपन। कैसे ओपन करेंगे देखिए, लेफ्ट साइड में हमारे पास सेम रहेगा three x plus one is equal to, यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला लगेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। क्या फॉर्मूला होता है, a square plus b square minus two a b. ठीक है, तो इसको सारे को इधर लेके आ जाओ तो ये हमारे पास बन जाएगा x square plus three x plus one, ये एक्स स्क्वायर प्लस का इधर आके माइनस को जाएगा, ये फोर प्लस का इधर आके माइनस का, ये माइनस फोर एक्स इधर आके प्लस का इज इक्वल टू जीरो। अब देखिए एक्स स्क्वायर प्लस का है, ये एक्स स्क्वायर माइनस का है, तो दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। फोर और थ्री कितने हो जाएंगे सेवन एक्स, और फोर में से वन गया minus three is equal to zero. अब आप इस इक्वेशन को ध्यान से देखिए, इस इक्वेशन में हमारे पास क्या है, कोई भी पॉलिनोमियल की या कोई भी वेरिएबल की डिग्री जो है वो टू नहीं है, तो इस इक्वेशन को हम quadratic equation नहीं बोल सकते। तो इसका आंसर क्या जाएगा, नो आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही हम कर लेते हैं फर्स्ट का सेवन्थ पार्ट। फर्स्ट के सेवन्थ पार्ट में हमारे पास गिवन है एक्स प्लस टू की पावर Three is equal to two x bracket में हमारे पास आएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन। अब देखिए इसी क्वेश्चन में हमारे पास लेफ्ट साइड में देखिए क्या गिवन है। लेफ्ट साइड में हमारे पास a प्लस बी की पावर तीन गिवन है, तो यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाएंगे a प्लस बी की पावर तीन का। क्या फॉर्मूला होता है, a cube plus b cube plus three a b bracket में a प्लस बी। ये फॉर्मूला आप यहाँ पे यूज करेंगे। चलिए इसको यूज कर लेते हैं। तो हमारे पास क्या आएगा, देखिए ए क्यूब यानी कि एक्स क्यूब प्लस टू की पावर थ्री प्लस थ्री ए और साथ में बी ब्रैकेट में हमारे पास आ जाएगा a plus b. Right side में हमारे पास सिंपली यही रहेगा, इसकी मल्टीप्लाई कर देते हैं हम टू एक्स की एक्स स्क्वायर के साथ, तो ये बन जाएगा टू एक्स क्यूब, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स के साथ तो टू एक्स आ जाएगा खाली। इसको ओपन करो, एक्स की पावर थ्री, टू की पावर थ्री कितना होता है, टू की पावर को थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि दो को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, प्लस तीन दूनी छः एक्स, ब्रैकेट में हमारे पास आ जाएगा x plus two is equal to, इसको ओपन करने की जरूरत नहीं है, सिंपली ऐसे लिख दो माइनस के टू एक्स। इसको ओपन करो कितना आएगा, x cube plus eight plus six x की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो कितना आएगा, six x square plus six x की मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो twelve x is equal to two x की पावर थ्री माइनस के टू एक्स। अब क्या करेंगे, देखो इस इक्वेशन को सारी को हम इधर लेके आ जाते हैं, तो हमारे पास क्या आएगा, x cube plus eight plus six x square plus twelve x. इसको सारे को जब इधर लेके आएंगे तो टू एक्स क्यूब जो है हमारे पास प्लस का है इधर आके माइनस का हो जाएगा, और ये माइनस का टू एक्स है इधर आके प्लस का हो जाएगा, इज इक्वल टू में आ जाएगा जीरो। अब देखिए यहाँ पे एक्स क्यूब है, यहाँ पे हमारे पास है माइनस के टू एक्स क्यूब, तो एक्स क्यूब में से टू एक्स क्यूब माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा एक्स क्यूब, और ऐसे ही एक्स स्क्वायर की टर्म सिर्फ हमारे पास एक ही है तो इसको ऐसे ही लिख दो सिक्स एक्स स्क्वायर। एक्स वाले टर्म हमारे पास दो है, बारह और दो, बारह और दो कितने होते हैं चौदह एक्स, और हमारे पास कांस्टेंट सिर्फ एक ही है, that is eight is equal to zero. तो अब इस इक्वेशन को आप ध्यान से देखिए, इस इक्वेशन के हमारे पास quadratic equation नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि ये इसमें वेरिएबल की जो डिग्री है वो कितनी है, थ्री, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, नो आ जाएगा। सेम ऐसे ही हम फर्स्ट का एट्थ पार्ट कर लेते हैं, ये भी सिंप्लीफाई करके सेम ऐसा ही आएगा। देखिए क्वेश्चन को लिख लेते हैं सबसे पहले x cube minus four x square minus x plus one is equal to, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एक्स माइनस टू की पावर थ्री। चलिए लेफ्ट साइड में हमारे पास सेम रहेगा, एक्स की power three minus four x square minus x plus one is equal to, यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा ए माइनस बी का क्यूब। क्या फॉर्मूला होता है, a cube minus b cube minus three ए बी और ब्रैकेट में ए माइनस बी। चलिए ओपन करते हैं इसको, x cube minus four x square minus x plus one is equal to में हमारे पास आ जाएगा एक्स की पावर थ्री, दो की पावर तीन कितना होता है, दो को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा एट, थ्री टू जा सिक्स एक्स और ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स माइनस टू। ओपन करो इसको, x cube minus four x square minus x plus one is equal to, इसको ओपन करेंगे कितना आएगा x cube minus eight, six x की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो कितना आएगा सिक्स एक्स स्क्वायर और सिक्स टू जा कितने होते हैं ट्वेल्व एक्स। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए एक्स क्यूब से अब इस सारी इक्वेशन को इधर लेके आ जाते हैं पहले एक बार, तो ये बन जाएगा x cube minus four x square minus x plus one, और जब इसको इधर लेके आएंगे तो माइनस का एक्स क्यूब हो जाएगा, ये प्लस का एट हो जाएगा, ये प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये ट्वेल्व एक्स माइनस का आ जाएगा इज इक्वल टू में आ जाएगा जीरो। अब देखिए ये एक्स क्यूब प्लस का है, ये माइनस का है, तो आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे और यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर और फोर एक्स स्क्वायर, सिक्स में से फोर गया टू एक्स स्क्वायर, एक्स वाली हमारे पास दो ही टर्म है, एक है ट्वेल्व और एक है एक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा थर्टीन एक्स और एट और वन कितने होते हैं नाइन। तो ये इक्वेशन हमारे पास फाइनली बचेगी। इसी इक्वेशन को आप ध्यान से देखिए, इसी इक्वेशन में हमारे पास क्या है, जो वेरिएबल है उसकी डिग्री कितनी है टू, तो इसी इक्वेशन को हम quadratic equation बोल लेंगे। तो इसका आंसर भी क्या आ जाएगा हमारे पास, यस आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में आपको कैसा लगा आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों है देखिए, सबसे पहले तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आपको नोट्स डायरेक्टली बने बनाए मिल रहे हैं। सिंपली आपने फोटो स्टेट की दुकान पे जाना है और या फिर आप सिंपली इसको अपनी नोटबुक में भी उतार सकते हैं। ठीक है, अपना जो फेयर रजिस्टर आप ऐसे ही बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ठीक है, इसमें प्रॉपर तरीके से मैंने सारा कुछ लिख रखा है। ठीक है दोस्तों, तो पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।